Welcome to my YouTube channel. आज हम लोग Logic Gates पढ़ेंगे। कोरोना का समय है, आपसे विनती है सारे प्रोटोकॉल्स फॉलो करें और सरकार के द्वारा जो टीकाकरण कराया जा रहा है आप ज़रूर जाएं और टीका ज़रूर लगवाएं। चलिए अब हम लोग टॉपिक पे आते हैं। Logic Gates बेसिक डेफिनेशन पहले समझें हम लोग, क्योंकि हमें यही नहीं पता होता है Logic Gates होता क्या है। तो अगर बिल्कुल बेसिक डेफिनेशन देखा जाए तो ये एक इलेक्ट्रॉनिक सर्किट है जिसमें हम लोग एक या उससे ज़्यादा इनपुट्स देते हैं और ये सर्किट बदले में हमें एक आउटपुट देती है। मतलब अगर हम लोग इसको ब्लॉक डायग्राम के माध्यम से देखें तो सपोज़ ये हमारा वो बिल्डिंग ब्लॉक है, सर्किट है, यहाँ से हम लोगों ने इनपुटिंग की, आउटपुट के रूप में रिजल्टेंट के रूप में जब भी मिलेगा तो सिर्फ एक वैल्यू मिलेगी। ये वैल्यूज़ इनपुटिंग के रूप में तीन भी हो सकती हैं। तो कंसीडर करना है हमें कि ये जब भी देगा तो हम एक इनपुट दें तो भी एक आउटपुट मिलेगा, दो दें तो भी एक आउटपुट, तीन दें तो भी एक आउटपुट। एक्चुअल में हर एक गेट एक इंटीग्रेटेड सर्किट होती है, आईसी होती है, और इसको पहचानना बहुत आसान है। किसी भी सर्किट में अगर आपको किसी आईसी का नंबर सेवन फोर से शुरू होता हुआ दिखे तो आप समझ सकते हैं कि ये जो आईसी यूज़ हो रही है वो गेट के लिए यूज़ हो रही है। फॉर एग्जांपल सेवन फोर ज़ीरो फोर ये जो आईसी नंबर है ये NOT gate के लिए इस्तेमाल होता है। तो ये एक अलग टॉपिक है, फिर कभी देखेंगे हम लोग इसको। किसी भी गेट को इसीलिए fundamental building blocks of integrated circuit कहा जाता है। मतलब इनिशियली इन्हीं से हम लोगों को शुरुआत करनी होगी। गेट्स के माध्यम से हम लोग अदर इंटीग्रेटेड सर्किट्स को डेवलप करते हैं, उनके माध्यम से ही हम अदर वर्क्स देखेंगे अपने हिसाब से। Logic Gates सात तरह के होते हैं, वन बाय वन सातों गेट सब हम लोग देखेंगे। Logic Gates में पहला जो गेट है वो है NOT gate. NOT gate को हम लोग इन्वर्स करने के लिए इस्तेमाल करते हैं कहीं पे भी। It means कि अगर हम ए इनपुट के रूप में देंगे तो ये गेट हमें आउटपुट के रूप में ए का बार देता है, मतलब इन्वर्स करके देगा। अगर हम वन इनपुट करते हैं तो ज़ीरो आउटपुट मिलता है, अगर हम ज़ीरो इनपुट करते हैं तो वन आउटपुट मिलता है। इसीलिए हमने इन्वर्स शब्द का इस्तेमाल किया।
जो भी वैल्यूज़ आप इनपुट करेंगे उसका उल्टा हमें रिजल्टेंट मिलता है। ये NOT gate single input accept करता है। NOT gate में हम लोग जब भी देते हैं तो एक ही इनपुट दे सकते हैं और बदले में एक आउटपुट वो हमें देगा। हम वन देते हैं वो हमें ज़ीरो देता है, अगर हम ज़ीरो देते हैं वो हमें वन देता है। नेक्स्ट जो गेट है हमारा वो है OR gate. तो अब इसके बाद हम लोग OR gate को समझें और देखें। अगला है OR gate. ये OR gate का सिंबल होता है। यहाँ से हम लोग इनपुट करते हैं। यहाँ पे कंसिडर किए ए और बी, ये दो हमारे इनपुट्स हैं। OR gate, OR gate का ये इनपुट हुआ ए बी। OR gate हमेशा रिजल्टेंट के रूप में ए प्लस बी करके देता है। Input A B, suppose zero zero, A plus B output होगा zero, zero one, zero plus one one, one plus zero one और one plus one one. OR gate को याद रखने का सबसे अच्छा तरीका बाइनरी एडिशन याद रखना है बस। और से कंसर्न्ड दूसरा जो गेट होता है वो होता है Nor Gate. करना कुछ नहीं है हम लोगों को, इस OR gate में एक NOT gate ऐड कर देंगे हम लोग। ये ट्रूथ हमारा जो डायग्राम है उसमें एक NOT gate ऐड हो जाएगा, यानी OR gate का जो आउटपुट मिलेगा वो तो ए प्लस बी होगा, लेकिन जब वो NOT gate से होके गुजरेगा तो ए प्लस बी का बार हो जाएगा। इसी को शॉर्ट में जब बनाते हैं हम लोग Nor Gate को, एक बफर यहाँ लगा दिया जाता है। बफर एक्चुअली क्या दिखाता है कि यहाँ पे NOT gate कंबाइन है, तो यहाँ से अगर ए और बी इनपुट करते हैं हम लोग तो Nor Gate आउटपुट के रूप में ए बी का बार देता है। मतलब जो कुछ भी OR gate का रिजल्ट आया हमारा, जो भी आउटपुट हमें OR gate से मिला है, इसका इन्वर्स जो होगा वो Nor Gate होगा, मतलब ए प्लस बी का बार। तो ज़ीरो की वैल्यू वन हो जाएगी, ये वन जो है वो ज़ीरो, ये भी ज़ीरो और ये भी ज़ीरो। तो अगर देखें हम लोग तो ये ट्रूथ टेबल दोनों के लिए हो गया हमारा। पहला, यहाँ पे हमने सबसे पहले OR gate के लिए ये वाला पार्ट डेवलप किया और ये जो आउटपुट मिला ये हमें नॉर का मिला। तो सिंपल कंसेप्ट है, OR gate A plus B, NOR gate invert होगा NOT gate की वजह से। जो भी वैल्यू OR gate के आउटपुट के रूप में मिली है Nor Gate में उसके अपोजिट में हमें वैल्यू मिलता है। अब अगला गेट जो हम लोग देखेंगे वो है AND Gate.
नेक्स्ट है हम लोगों का AND Gate. ये सिंबल होता है AND Gate का। AND Gate का रूल कहता है आप ए और बी इनपुट के रूप में दें, ये हमें उसका प्रोडक्ट देता है। मतलब अगर हम यहाँ ज़ीरो ज़ीरो दें, ज़ीरो वन देते हैं, वन ज़ीरो देते हैं, वन वन देते हैं, तो तीन केसेस में ज़ीरो होगा, क्योंकि zero into zero zero, zero into one zero, one into zero zero, but one into one is equal to one. तो सीधा सीधा कंसेप्ट याद रखना है ए डॉट बी। कई बार ऐसा होता है कि जो वैल्यूज़ हैं हमारे, इसको लेके हम लोग डाउट में होते हैं, यहाँ क्या लेना है, कैसे लेना है, अगर इनपुट की संख्या बढ़ गई तो क्या किया जाएगा। कोई टेंशन नहीं है। आप यहाँ पे तीन वैल्यूज़ की बात करें, A dot B dot C, यहाँ पे आप तीन इनपुट की बात करें, ए बी और सी। जब आप ट्रूथ टेबल तैयार करने चलेंगे तो ये जितने इनपुट्स होंगे उतना दो के पावर तीन में जाएगा, तो ये होता है हमारा आठ। यानी यहाँ पे जो नंबर ऑफ, ऑफ प्रोबेबिलिटीज़ है वो बढ़ के हो जाएंगी आठ। तो सिंपली आपको करना क्या है, यहाँ पे ज़ीरो टू सेवन तक के वैल्यूज़ लिखते चले जाना है। मतलब zero zero zero, zero zero one, zero one zero, zero one one, one zero zero, one zero one, one one zero और वन वन वन। ये जो इनपुट्स होंगे ये उस गेट के लिए होंगे जिसमें नंबर ऑफ इनपुट्स की संख्या तीन है, ए बी और सी। यहाँ पे हम लोग सिंपल इसका ट्रूथ टेबल देख लें तो ये ए होगा, ये बी होगा, सी होगा और आउटपुट के रूप में A dot B dot C होगा। तो अगर तीन इनपुट भी हों तो रूल वही रहता है, बस यहाँ ध्यान क्या देना है हम लोगों को ज़ीरो से लेके और कंटिन्यूअसली तीन डिजिट में जब तक वैल्यूज आ रही है सेवन तक इनपुट लिखते चले जाना है। ठीक वैसे ही जहाँ जैसे यहाँ पे हम लोग ज़ीरो से थ्री तक लिखे, वहाँ पे हम लोग ज़ीरो से लेके सेवन तक लिखेंगे। वैसे ही अगर चार इनपुट बनता है तो ज़ीरो से फिफ्टीन तक के बाइनरी वैल्यूज लिख देंगे, वही हमारे इनपुट्स बन जाएंगे। AND Gate से एसोसिएटेड फिर एक दूसरा गेट होता है, वो होता है नैंड। नैंड का रूल भी ठीक उसी तरह जैसे और और नॉर का रूल था, तो यहाँ पे भी हम लोग क्या करते हैं तो एंड में एक NOT gate ऐड कर देते हैं। मतलब अगर यहाँ पे हम लोग एक NOT gate ऐड कर दें तो हमारा काम हो जाएगा।
AND Gate को NAND Gate बनाना बहुत आसान है, सेम प्रोसेस है जो पीछे हम लोग और और नॉर के लिए देखे। AND Gate में एक NOT gate ऐड कर देंगे हम लोग, एक बफर लगा देंगे। अब फिर वही बात, ए डॉट बी, ये एंड का आउटपुट मिलेगा, लेकिन नैंड के रूप में जब इसको यूज़ करेंगे हम लोग तो ए डॉट बी का बार हो जाएगा, यानी जस्ट अपोजिट। अगर ट्रूथ टेबल में भी वेरीफाई करें हम लोग तो ये नैंड का आउटपुट होगा ए डॉट बी का बार, यानी ज़ीरो का वैल्यू वन हो जाएगा, ये ज़ीरो वन हो जाएगा, ये भी ज़ीरो वन हो जाएगा, और ये जो वन है ये ज़ीरो हो जाएगा। तो एंड को नैंड में कन्वर्ट करना बहुत आराम से होता है। AND Gate में एक NOT gate ऐड कर दिया जाता है, जो लॉजिकल सिंबल है हमारा वो फिर बदल के कुछ ऐसे हो जाता है और हम लोग इसको नैंड के रूप में याद करते हैं। ए बी सीधा याद रखिए, ए डॉट बी का बार, यानी एंड मतलब ए गुना बी और नैंड मतलब ए गुना बी का बार, यानी इनवर्स ऑफ द एंड, यानी AND Gate का उल्टा। ए बी का वैल्यू जो मिलेगा, ए बी का बार जो है, तो ये जो ट्रूथ टेबल है ये हमारा दोनों पार्ट कवर कर लिया। ये जो हिस्सा हमने यहाँ पे डाला ये वाला खास करके ये एंड के लिए हो गया, और ये जो हिस्सा हम लोगों ने यहाँ पे देखा वो नैंड के लिए हो गया। अब अगला जो गेट देखेंगे हम लोग वो एक्सॉर और एक्सनॉर होगा। अगला हम लोग देखेंगे अब एक्सक्लूसिव और एक्सॉर भी लिखते हैं हम लोग, एक्सॉर भी लिखते हैं हम लोग, दोनों सही है। एक्सनॉर लिखें तो भी सही है, एक्सनॉर लिखें तो भी सही है। E actually stands for exclusive, exclusive और ये हमारा सिंबल है एक्सॉर का। ए और बी इनपुट के रूप में देंगे, ये रिजल्टेंट के रूप में हमें ए एक्सक्लूसिव बी देता है। ट्रूथ टेबल वेरीफाई अगर किया जाए तो ए बी, इसका सीधा सा फड्डा जो याद रखना है वो ये है, when both inputs are same then output will be zero, when both inputs are different then output will be one. अगर दोनों के दोनों इनपुट सेम है, मतलब ज़ीरो और ज़ीरो दोनों इनपुट है, वन और वन दोनों सेम इनपुट है, उस स्थिति में वो जो हमें रिजल्ट देगा वो ज़ीरो ज़ीरो देगा। जब दोनों इनपुट्स डिफरेंट होंगे, मतलब एक ज़ीरो है तो एक वन है, एक वन है यहाँ पे तो एक ज़ीरो है यहाँ पे, तो ये दोनों के दोनों इनपुट जब डिफरेंट हो गए उस स्थिति में जो आउटपुट मिलेगा हमें वो वन मिलता है। अब सेम कंसेप्ट एक्सक्लूसिव और में अगर हम लोग एक बफर जोड़ देते हैं तो एक्सक्लूसिव नॉर तैयार हो जाता है, यानी फिर से हम लोगों को अब यहाँ पे NOT gate ऐड करना है एक्सक्लूसिव नॉर बनाने के लिए।
A B A exclusive B का बार। फिर ट्रूथ टेबल के तरफ आए हम लोग, तो यहाँ पे ए एक्सक्लूसिव बी का बार ये ऐड हो जाएगा और इसके जस्ट अपोजिट, मतलब when both inputs are same then output will be 1, when both inputs are different then output will be 0। तो ये एक नॉर का ट्रूथ टेबल भी हमारा इसी ट्रूथ टेबल के साथ तैयार हो गया। तो यहाँ का जो पार्ट है ए एक्सक्लूसिव बी, ये एक्सॉर का है, और ये जो ए एक्सक्लूसिव बी का बार है ये एक्स नॉर का है। तो उम्मीद है आप बहुत अच्छे से समझ गए हैं। हम रिपीट कर रहे हैं, नॉट एक्स, ये टोटली इनवर्स है, 1 डालो 0 मिलेगा, 0 डालो 1 मिलेगा, सिंगल इनपुट गेट है ये। OR gate A plus B के कंसेप्ट पे काम करता है, और से जुड़ा हुआ नॉर है, ए प्लस बी का बार, एंड को ए डॉट बी कहते हैं हम लोग, एंड से ए डॉट बी होता है मतलब product value, NAND A dot B का बार, XOR A exclusive B, इसके बारे में याद रखने के लिए सबसे बढ़िया तरीका, when both inputs are same then output will be 0, when both inputs are different then output will be 1, और XNOR इसके जस्ट अपोजिट। तो अगर हम एसोसिएट करके चलें और और नॉर को, एंड और नैंड को, एक्सॉर और एक्सनॉर को, तो ये याद रखना बहुत आसान होगा। तो उम्मीद है आपको Logic Gates का पूरा कंसेप्ट बहुत समझ में आया होगा। तो अगर ये वीडियो पसंद आया हो, आपको सारी बातें समझ में आ गई हो, तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। Thank you.